नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS और मैं हूं आपके साथ मिशा सिंह। बढ़ते हैं खबरों की ओर। महिला से बदसलूकी का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। जानकारी के मुताबिक वीडियो में दिख रहा ये शख्स एक महिला को अभद्र गाली दे रहा है और धक्का भी दे रहा है। ये शख्स खुद को BJP किसान मोर्चा का नेता बताता है। त्यागी पर आरोप है कि Shrikant Tyagi ने नोएडा स्थित ओमेक्स सोसाइटी के पार्क में अवैध कब्जा कर रखा है, जिसको लेकर सोसाइटी के निवासी आए दिन शिकायत करते रहते हैं। श्रीकांत को 15 दिन के अंदर अवैध कब्जा हटाने का नोटिस भी मिल चुका है, लेकिन अब तक उन्होंने कब्जा नहीं हटाया है। वहीं BJP राष्ट्रीय किसान मोर्चा का कहना है कि श्रीकांत का BJP किसान यूनियन से कोई लेना देना नहीं है।
Shrikant Tyagi नाम का कोई व्यक्ति सोशल मीडिया पर किसी महिला से अभद्रता करते हुए नजर आ रहे हैं, ऐसा एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। मैं आप सभी को अवगत कराना चाहता हूं कि Shrikant Tyagi नाम का व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा का राष्ट्रीय कार्यकारिणी का मेंबर कभी न था न कभी है। उसका किसान मोर्चे से कोई वास्ता नहीं है। सरकार और कानून अपना काम करे, उसके खिलाफ उचित कार्रवाई, कानूनी कार्रवाई करे, ये हम चाहते हैं।
5 अगस्त 2022 को थाना फेज टू क्षेत्र के अंतर्गत ग्रैंड ओमेक्स सोसाइटी का एक वीडियो वायरल हुआ, जिस वीडियो में देखा जा सकता है कि एक Shrikant Tyagi नाम का व्यक्ति एक महिला के साथ अभद्र भाषा का प्रयोग कर काफी अश्लील टिप्पणियां कर रहा है, गाली गलौज कर रहा है और हाथापाई कर रहा है। इस मामले का Noida Police के द्वारा त्वरित संज्ञान लिया गया और अभियोग पंजीकृत किया गया है। इस वक्त अभियुक्त फरार है, जिसकी गिरफ्तारी के लिए टीम गठित कर दी गई है और उसके सभी संभावित ठिकानों पर दबिश दी जा रही है। इस मामले में कठोरतम दंडात्मक कार्रवाई Noida Police के द्वारा की जाएगी।
इजरायल और फिलिस्तीन के बीच संघर्ष जारी है। इजरायल ने शुक्रवार को गाजा पट्टी में हवाई हमले किए। इसमें फिलिस्तीन संगठन हमास का सीनियर कमांडर ताइसीर अल जबारी मारा गया। हमास ने कहा कि हमले में गाजा के 10 अन्य लोग मारे गए, जबकि 70 से ज्यादा घायल हो गए। पश्चिम बंगाल में शिक्षक भर्ती घोटाले मामले में पूर्व मंत्री पात्र पार्थ चैटर्जी और उनकी सहयोगी अर्पिता मुखर्जी को ईडी ने 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा गया है। पीएमएलए कोर्ट में सुनवाई के दौरान ईडी ने कहा कि अर्पिता मुखर्जी की जान को खतरा है। इसके बाद कोर्ट ने जेल प्रशासन को निर्देश दिए कि अर्पिता को खाना देने से पहले उसे चख ले। इसके साथ ही अर्पिता मुखर्जी को जेल के सेल में 4 से अधिक साथी कैदियों के साथ न रखने को कहा है। वहीं जेल सेल के आसपास 24 घंटे गार्ड की मौजूदगी रहेगी। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी से इस साल से पहली बार कॉलेज एडमिशन के लिए कॉमन यूनिवर्सिटी टेस्ट 2022 आयोजित किया जा रहा है। मेडिकल और इंजीनियरिंग एंट्रेंस टेस्ट यानी नीट और जेईई परीक्षा के बाद सीयूईटी भारत का तीसरा सबसे बड़ा एंट्रेंस एग्जाम है, जिससे लाखों युवाओं का भविष्य जुड़ा हुआ है। लेकिन सीयूईटी परीक्षा के पहले साल में ही युवाओं को कई बड़ी परेशानी से गुजरना पड़ रहा है। कभी एडमिट कार्ड पर गलत एग्जाम सेंटर लिखे होने से तो कभी तकनीकी गड़बड़ी के चलते युवाओं को परेशानी हो रही है। इस बीच एनटीए उम्मीदवारों की परेशानियों को ध्यान में रखते हुए बड़ा फैसला ले सकता है। देश और विदेश की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहिए TNP NEWS के साथ और हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें और ताजा अपडेट्स के लिए www.tnpnews.in पर जाएं।